हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका, जिसका नाम है Chartkagyan. तो चलिए दोस्तों, कल का यहाँ पे हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं कि कल बैंक निफ्टी में क्या कुछ हो सकता है। और कल है बैंक निफ्टी का Expiry. तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि Expiry में यहाँ पे हीरो जीरो भी होता है और बहुत लोग यहाँ पे लॉसेस भी करते हैं। तो कल कौन सा यहाँ पे लेवल रहेगा उस पर हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे बैंक निफ्टी को हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो आप यहाँ पर चेकआउट कर पा रहे होंगे, आज मार्केट एकदम से कुछ भी नहीं किया है, मार्केट एकदम से डिके हुआ है, क्योंकि बीच में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हॉलीडेज़ आ रहा था, जिसके वजह से मार्केट में जो भी बड़े प्लेयर्स होंगे वो पोजीशंस यहाँ पे नहीं बनाए होंगे। तो आप यहाँ पे कंटिन्यूसली यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मार्केट एक सपोर्ट लेके, मार्केट एक सपोर्ट यहाँ पे लिया, दूसरा सपोर्ट यहाँ पे लिया, थर्ड सपोर्ट यहाँ पे ये लिया, है ना। तो कल यहाँ पे अगर, चलिए यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर पा रहे होंगे, अगर कल मार्केट, अगर कल मार्केट फोर्टी फोर थाउजेंड, ये मैं डाउन साइड का बता रहा हूँ, अगर market forty four thousand two fifty के नीचे अगर मार्केट अगर ट्रेड करता है तो इजीली हम लोग यहाँ पे फर्स्ट टारगेट लेंगे forty four thousand one one one, second target हम लोग लेंगे forty four thousand zero forty five and third target हम लोग यहाँ पे ले सकते हैं forty four thousand nine one one का, ठीक है। तो ये हमारा तीन टारगेट रहेगा डाउन साइड का, क्योंकि एक ये हम लोग के लिए एक मेजर ये सपोर्ट आप लोग को देखने को मिल रहा है। जब भी प्राइस यहाँ पे आ रहा है बाउंस बैक कर रहा है, जब भी प्राइस यहाँ पे आ रहा है बाउंस बैक कर रहा है, है ना। तो यहाँ पे भी देखिए थर्ड टाइम यहाँ पे कोशिश किया, लेकिन मार्केट यहीं पे काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन किया, तो एक हमारे लिए एक मेजरली ये सपोर्ट का काम कर सकता है, है ना, ये सपोर्ट का काम कर सकता है। चलिए डाउन साइड का हो गया, और अपसाइड, अपसाइड मार्केट में क्या मोमेंटम यहाँ पे रह सकता है उसका हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो अगर मार्केट देखिए, मार्केट अगर यहाँ पे अगर फ्लैट ओपनिंग अगर होता है और इसका अगर ब्रेकआउट करता है तो फिर इजीली एक हाई हम लोग को ये रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है और फर्स्ट टारगेट हम लोग इजीली यहाँ पे ले सकते हैं। लेकिन बैंक निफ्टी को इसका ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट को ऐसे यहाँ पे निकलना पड़ेगा, है ना। हो सकता है कि मार्केट यहाँ पे जाए और एम पैटर्न बना के यहाँ पे मार्केट कहीं नीचे ना आ जाए, है ना। तो इसीलिए अगर मार्केट अगर फ्लैट अगर ओपनिंग होता है और इसका two S S two R R के according two S S and two R R, ये मेरा बहुत ही ज़बरदस्त सेटअप है। अगर आप लोगों ने ये सेटअप नहीं देखा है तो ये सेटअप आप लोग जाकर देख लीजिएगा, trading का सारा सच्चाई आप लोग को पता चल जाएगा, है ना।
तो इसके अगर ऊपर अगर मार्केट ब्रेकआउट करता है, उसके बाद मार्केट काफ़ी ज़्यादा सस्टेन करता है और मार्केट में 44,500 याद रखिएगा, सॉरी 500, हाँ 44,500 के ऊपर मार्केट अगर सस्टेन करता है काफ़ी देर और अगर इसका अगर ब्रेकआउट अगर अच्छा एक होता है तो इजीली हम लोग इस हाई पे आ सकते हैं, जो कि हम लोग का फर्स्ट टारगेट यहाँ पे forty four thousand, forty four thousand, uh, six five five first target and second target forty four thousand seven three four and third target हम लोग यहाँ पे, थर्ड टारगेट हम लोग यहाँ पे लेंगे forty four thousand five eight five five. ये डाउन साइड का हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन बैंक निफ्टी को ये याद रखिएगा, ये एक इसके लिए मेजरली रेजिस्टेंस हो सकता है, क्योंकि हम लोग के लिए मेजरली रेजिस्टेंस ये वाला दिख सकता है। अगर इसका आप हाई, चलिए यहाँ पे मैं क्लियर करके मैं अच्छे से आप लोग को दिखा देता हूँ, ये इसका हाई, ये इसका हाई अगर आप चेकआउट कर पा रहे होंगे तो 44,566 का ये वाला हाई, ये वाला, ये जोन, ये जोन इसका रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हिट किया है, बाउंस बैक मिला है, तो ये इसके लिए एक, अ, अ, जैसे होता है ना कि सपोर्ट बिकम्स रेजिस्टेंस, तो ये एक रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पे काम कर सकता है। तो चलिए बैंक निफ्टी का मैं एनालिसिस आप लोग को बता दिया हूँ। चलिए निफ्टी फिफ्टी का यहाँ पे थोड़ा बात कर लेते हैं कि निफ्टी फिफ्टी यहाँ पे क्या कुछ कर सकता है। तो निफ्टी फिफ्टी का अगर बात करेंगे तो सेम निफ्टी फिफ्टी का यही आप चेकआउट कर पा रहे होंगे, निफ्टी फिफ्टी का यही एक सपोर्ट आ रहा है, ये एक इसका सपोर्ट आ रहा है। और इसका अगर यहाँ पे अगर मार्केट अगर फ्लैट अगर ओपनिंग होता है, अगर डाउन साइड अगर मार्केट आता है तो पहला हम लोग इजीली यहाँ पे यही टारगेट रख सकते हैं, जो कि इसका ऑलमोस्ट आप लो देखेंगे तो ऑलमोस्ट इसका, अ, फर्स्ट टारगेट यहाँ पे 19,480 पहला target and second target, uh, nineteen thousand, uh, nineteen thousand, uh, three eighty and third target हम लोग ले लेंगे इजली, uh, nineteen thousand three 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 का। ये हम लोग डाउन साइड का टारगेट देख सकते हैं। और मार्केट अगर यहीं पे कंसोलिडेट करके अगर ब्रेकआउट करता है तो पहला टारगेट हम लोग को ये वाला इजीली यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मार्केट में रेंज बना है तो मार्केट इस रेंज पे जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे अगर सस्टेन करता है और उसके बाद अगर ब्रेकआउट करता है तो फिर हम लोग यहाँ पे अपसाइड देख सकते हैं, ताकि मार्केट यहाँ पे भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है निफ्टी फिफ्टी। तो चलिए दोस्तों, अगर ये एनालिसिस अगर आप लोग को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या इस एनालिसिस से आप बहुत कुछ सीख पा रहे हैं, है ना। तो चलिए, अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो डाउ जोन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा निगेटिव यहाँ पे देखने को मिल रहा है और मैंने इंस्टाग्राम पे शॉर्ट वीडियो का ये लेवल भी मैंने दिया था और ये देखिए ये लेवल ईजिली यहाँ पे आ, आ, मतलब टारगेट देते हुए डाउजोन भी यहाँ पे नीचे आ चुका है। तो कल हो सकता है कि कल भी यहाँ पे निगेटिव व्यू यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि आप डाउजोन देखेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 440 पॉइंट्स का गिरावट देखने को मिल चुका है। तो चलिए दोस्तों कल देखते हैं। और जो लोग भी मेरे Telegram Channel पे नहीं ज्वाइन हुए हैं तो जल्दी से वहाँ पे आप लोग जाकर टेलीग्राम ज्वाइन जरूर ज्वाइन वहाँ पे जरूर जाकर Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे मैं इंट्राडे के chart पोस्ट मैं करते रहता हूँ, लेवल्स मैं ड्रॉ करके वहाँ पे दे देता हूँ। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट Analysis Video में। जय हिंद।